जय हिंद, जय हिंदी। HANS VAHINI CLASSES AYODHYA महामसौदा मोती नगर में मैं रामशंकर दुबे सभी छात्रों का स्वागत करता हूं। बच्चों, यदि आप HANS VAHINI CLASSES AYODHYA YouTube channel पर नए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। इस वीडियो में हम सब Class -7th की संस्कृत जो Blue Sky Prakashan की पुस्तक है को पढ़ने का प्रयास करेंगे। सुभाषितान, सुभाषितान का मतलब सुंदर कथन। यथा ही जैसे ही, एकेन चक्रेण एक चक्र से, एक पहिया से, रथ ना रथस्य गति भवेत, ना मीन्स नहीं, रथस्य माने रथ की, गति भवेत। जैसे एक पहिया से रथ की गति नहीं होती, भवेत मीन्स होती। एवं पुरस्कारेण बिना, उसी प्रकार से परिश्रम के बिना, पुरस्कारेण बिना मतलब बिना परिश्रम के, दैवम ना सिद्धयति, दैव मीन्स भाग्य, ना सिद्धयति सिद्ध नहीं होता। जैसे एक पहिए से रथ की गति नहीं होती, वैसे बिना परिश्रम के भाग्य सिद्ध नहीं होता, भाग्य फलीभूत नहीं होता। आक्रोधेन जयत क्रोधम, नम्रता से जयत जीत लें, क्रोधम क्रोध को नम्रता से जीतें। असाधु साधुनाम च, और असज्जनता को साधुनाम सज्जनता से जयत जीतें। नम्रता से क्रोध को जीतें और सज्जनता से असज्जनता को जीतें। जयत कदर्थम दानेन, जयत माने जीत लें, कदर्थम कृपणता को, कंजूसी को, दानेन दान से जीतें। सत्येन चा नामृतम जयत, और सत्य से झूठ को जीत लें। सत्यम ब्रूयात, सत्य बोलना चाहिए। प्रियम ब्रूयात, प्रिय बोलना चाहिए। ना ब्रूयात, नहीं बोलना चाहिए। सत्यम अप्रियम, सत्य और अप्रिय नहीं बोलना चाहिए। प्रिय प्रिय और चामीस और ना ऋतम बुरियात, झूठ नहीं बोलना चाहिए। ऐसा धर्म सनातना, ये धर्म सनातन धर्म में है। प्रदोषे दीपका चंद्रा, सायंकाल में दीपक कौन होता है? चंद्रमा होता है। प्रभाते दीपका रवि, और सुबह का दीपक सूर्य होता है। प्रलय प्रलय के दीपका धर्म, तीनों लोकों का दीपक धर्म होता है। सुपुत्रा कुल दीपका, और अच्छा पुत्र कुल का दीपक होता है। भूमि गरियसी माता, भूमि से उच्च है, महान है माता। खात आकाश से उच्च तरह उच्च है पिता। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरियसी, जननी अपनी माता, जन्मभूमि जहाँ पे हम पैदा हुए हैं वह भूमि, स्वर्ग दाब अपिमिस भी स्वर्ग से भी गरियसी बढ़ करके है। अपनी जननी जिसने पैदा किया है, वह जन्मभूमि जहाँ पे हम पैदा हुए हैं वो स्वर्ग से भी बढ़कर है। उत्सवे व्यसने प्राप्त, उत्सव में व्यसने मौज मस्ती में, दुर्भिक्षे शत्रु संकटे, और दुर्भिक्षे अकाल पड़ जाने पर, शत्रु संकटे शत्रुओं के द्वारा संकट आ जाने पर, राजद्वारे राजद्वार में या राजा के दरबार में, शमशाने और शमशान में, या अच्छा या तिष्ठति जो सदा रहता है, सह बांधवा वही सच्चा मित्र है। बच्चों, पढ़ाना समझ में आया है और अभी तक अपने YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे हमारा उत्साहवर्धन होता है। मेरा वादा है कि आपका ज्ञान वर्धन जरूर होगा। हमारे बच्चों के लिए हमारा संदेश, संसार की जितनी ज़्यादा से ज़्यादा भाषाओं को सीख सको सीख लो, उत्तम है। अपनी मातृभाषा हिंदी सर्वोत्तम है, इसलिए हिंदी का आदर करें, इसका अनादर ना होने दें। अपने दैनिक कार्यों को हिंदी में ही करें, क्योंकि हिंद और हिंदी एक दूसरे के पूरक हैं। इसीलिए हमारे सभी छात्र और हमारे सभी साथी हमारे साथ बोलेंगे, जय हिंद, जय हिंदी।